तो चलिए चर्चा हम यहाँ पर करते हैं। सईद फैजल साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सईद साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि सबसे पहले हम उम्मीद क्या लगाएं इससे, इस दौरे से?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि प्रधानमंत्री का दौरा वहाँ पे उम्मीद से पहले बहुत लोगों की मुरादें पूरी हुई हैं।
हाँ।
भारत के जो 26 लाख भारतीय वहाँ पे हैं उनको कोई पूछने वाला नहीं। उन्नीस सौ इक्यासी में श्रीमती गांधी गई थी, उसके बाद चौंतीस सालों तक कोई नहीं गया, तो उनकी एक मुराद पूरी हुई है 26 लाख भारतीयों की।
हम्म।
और दूसरी बात ये हुई कि एक बहुत बड़ी चीज़ और ये हुई है वहाँ पे कि अबू धाबी ने पहली बार एक
मैं मैं आपसे चर्चा जारी रखूंगी, साथ ही साथ हम दर्शकों को एक्सप्लेन भी करते जाएं। ये मसदर शहर है जहां पर प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं। अब से कुछ ही क्षणों में इनका कार्यक्रम शुरू होने वाला है। बिजनेस डेलीगेट्स जो इंडियन बिजनेस कम्युनिटी, उनके साथ मुलाकात होगी। जी,
सबसे बड़ी बात यह है कि हालांकि ये एक सांकेतिक चीज़ है, लेकिन उसके बावजूद इसका महत्व है कि अबू धाबी ने पहली बार एक मंदिर बनाने की परमिशन दी है और प्रधानमंत्री मोदी के विजिट पे एक ज़मीन अलॉट कर दी गई है वहाँ पर टेम्पल बनाने के लिए।
हम्म हम्म
तो बहुत सारे भारतीयों की एक मनोकामना, बहुत पुरानी एक जो उम्मीद थी कि अबू धाबी में जो वहाँ रहते हैं, वहीं काम करते हैं, वहीं कारोबार है उनका, उनको वहाँ पे पूजा करने की और अपने धर्म को मानने की पूरी आज़ादी मिले और एक टेम्पल वहाँ पे बन पाए।
हम्म हम्म
हालांकि दुबई में पहले से मंदिर है, सिख टेम्पल भी है, हिंदू टेम्पल भी है, लेकिन अबू धाबी में नहीं थी। वो कल रात ये मुराद पूरी हुई। तो सबसे बड़ी अभी तक सांकेतिक ही मानिए, लेकिन ये उपलब्धि है नरेंद्र मोदी की, वहाँ पर जाकर के अबू धाबी में लैंड अलॉट करवा ली। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे जो गरीब मजदूर हैं, हम लोग हमेशा बात करते हैं, दाऊद इब्राहिम की बात हो रही है, रियल एस्टेट की बात हो रही है, कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है, लेकिन 26 लाख भारतीय जो वहाँ पे हैं और उनको किस तरह से काम करना पड़ता है और किस तरह से उनकी जो परेशानियाँ हैं, चूँकि मैं खुद बीस बाईस साल रहा हूँ मिडिल ईस्ट में, खाड़ी के देशों में, मैंने देखा है कि किस तरह की उनको प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन कोई उनका सुनने वाला नहीं होता है। हम कहते ज़रूर हैं कि चौदह से पंद्रह बिलियन डॉलर सिर्फ अकेले यूएई से हिंदुस्तान रिमिट होकर के आता है फॉरेन एक्सचेंज, लेकिन उनको पूछने वाला कोई नहीं होता है। तो ये भी एक ऐतिहासिक चीज़ की क्या नरेंद्र मोदी ने कि वहाँ पे I card city में जा कर के जो साठ सत्तर हज़ार भारतीय मजदूर वहाँ पे काम करते हैं उनसे जा कर के मिले। तो ये सारी चीज़ें बहुत बड़ी है और इस जो विजिट है नरेंद्र मोदी की, उसकी उपलब्धियों में इनका शुमार होता है।
ये वो एक तबका है जो सबसे ज्यादा उम्मीद लगाए बैठे हैं, जिसको जिसके बारे में आप जिक्र कर रहे हैं। कल हमने देखा हमारे पत्रकार रातश भी वहां पर गए थे उन सब लोगों के बीच में, और यकीनन आपने कहा कि उनकी मुराद एक तरीके से पूरी हुई है।
बिल्कुल।
मैं बिल्कुल सही इसलिए कहूंगी क्योंकि उसका प्रूफ है। लोग इतने खुश थे कि कम से कम कोई तो यहाँ पर आया, इतने सालों बाद, चौंतीस साल बाद कोई यहाँ पर पहुंचा। ये वो तबका है। चलिए उनकी बात हुई, लेकिन इसके अलावा अब हम हिंदुस्तान की बात करते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि वो पश्चिमी एशिया में पूरी तरह से जो रिलेशनशिप है हिंदुस्तान के साथ उसको और ज्यादा प्रगाढ़ बनाना चाहते हैं और ज्यादा मजबूत बनाना चाहते हैं, और इसी दिशा में कदम आगे बढ़ाया जा रहा है। इस विजिट से हम क्या उम्मीद करें, चाहे हम पॉलिटिकली देखें या इकोनॉमिकली देखें?
देखिए, एक बात समझ लीजिए कि दुबई अबू या अबू धाबी को कह लें तो वो gateway to Middle East है और गल्फ है, वहीं से सारे रास्ते निकलते हैं हर तरह की।
हम्म हम्म
मैंने कल मैं कल भी ये बात कही थी कि वो मीटिंग ग्राउंड है फ्रेंड्स एंड फोर्स का दुबई।
हम्म
तो वहाँ जाकर के एक बहुत अच्छा संकेत दिया है नरेंद्र मोदी ने कि वो अब उनकी जो डिप्लोमेसी है वो वेस्ट में कर चुके, 25 कंट्रीज़ का उन्होंने दौरा किया और अब वो कहीं ना कहीं ईस्ट की तरफ आ रहे हैं और कहीं ना कहीं उन राष्ट्रों की तरफ जा रहे हैं जिनसे हिंदुस्तान के बहुत पुराने संबंध हैं। याद रखिए कि यूएई हो या खाड़ी के देश हो, सऊदी अरब हो या पर्शियन गल्फ की कंट्रीज़ हो, उनसे भारत का बहुत ही पुराना संबंध रहा है और उसको फिर से एक बार रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है। मुझे समझ में नहीं आता था, मैं जब गल्फ में रहता था, कि किस तरह से हिंदुस्तान के जो डिप्लोमेट्स हैं वो क्या प्लान करते हैं कि एक वो कंट्री जहाँ पे 80 लाख हिंदुस्तानी रहते हैं पूरे गल्फ और खाड़ी के राष्ट्रों में, वहाँ पे हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री नहीं जाता है। इक्यासी और बिरासी के बाद, इक्यासी में यूएई और बिरासी में मिसेस गांधी गई, सऊदी अरब कोई नहीं गया। ये एक नई शुरुआत उन्होंने की है और एक बहुत ही बड़ा और बहुत ही क्लियर संकेत दिया है नरेंद्र मोदी ने कि वो किसी के लिए भी कोई मन में कोई भावना नहीं है और वो हर तरह के राष्ट्रों, हर तरह के लोगों से मिल करके भारत की समृद्धि के लिए प्रयासरत हैं। ये जा कर के उन्होंने शुरुआत की है और मुझे जहाँ तक कहा जा रहा है और ये बिल्कुल स्पष्ट बात है कि इस साल के अंत तक वो सऊदी अरब जाएंगे, ईरान भी जा सकते हैं। ये वो कंट्रीज़ हैं जिनका हिंदुस्तान के साथ बहुत बड़ा और बहुत पुराना संबंध रहा है। और याद रखिए कि सऊदी अरब में भी अकेले कहीं ना कहीं 26 से 28 लाख भारतीय रहते हैं। तो इन कंट्रीज़ में जाने की शुरुआत वहाँ इन्होंने दुबई से की है। बहुत ही सही, बहुत ही समझा हुआ डिसीजन था कि वहाँ जाएं जहाँ से सारी जगह जाने का रास्ता खुलता है। दूसरी बात यह कि नरेंद्र मोदी की इसराइल विजिट को लेकर के भी चर्चा हो रही थी, उसको लेकर के बहुत सारी चीज़ें कही जा रही थी। बहुत सारे मुस्लिम कंट्रीज़ भी बहुत स्केप्टिकल थे नरेंद्र मोदी की जो प्रपोज विजिट है इसराइल को, तो उसको भी कहीं ना कहीं बैलेंस करने का प्रयास किया गया है कि ऐसा नहीं है कि अगर नरेंद्र मोदी इसराइल जा रहे हैं तो मुस्लिम राष्ट्रों से भी उनको कोई परहेज है। आप याद कीजिए कि सेंट्रल एशिया की पांच मुस्लिम कंट्रीज में भी वो गए, लेकिन उनका वो प्रभाव भारत में नहीं है जो गल्फ की कंट्रीज का है, और इसलिए उन्होंने इस डेस्टिनेशन को चुना और दुबई गए, जो एक बहुत ही अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन है।
और वहां सबसे बड़ी बात कि वो मस्जिद में गए, वहां पर लोगों के साथ मुलाकात की, सेल्फी खिंचवाई वहां राजकुमार के साथ।
जी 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 मस्जिद गए और मस्जिद में जाकर के ना सिर्फ ये कि मस्जिद गए और उन्होंने विजिटर्स बुक में जिस तरह से मस्जिद की भव्यता को, मस्जिद के बारे में जो बातें उन्होंने लिखी, वो कहीं ना कहीं इस बात को उजागर करता है कि उनको इस बात से कोई परहेज नहीं।
बिल्कुल।
एक स्टिग्मा, एक चीज़ें उनके साथ जोड़ दी गई थी कि नहीं वो मस्जिद नहीं जाएंगे, वो टोपी नहीं पहनेंगे, मुझे नहीं लगता है।
हम्म हम्म
और मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि कहीं ना कहीं वो प्रधानमंत्री से ट्रांजिशन होता हुआ स्टेट्समैन की तरफ जा रहे हैं।
पर इसमें भी सियासत के दो पहलू होते हैं। जब आप हिंदुस्तान में होते हैं तो वहां की <laughs> सियासत क्योंकि आपको करनी है वो एक वोट बैंक की सियासत होती है, और जब आप खुद को एक इंटरनेशनल कम्युनिटी में एज अ पीएम प्रेजेंट करते हैं तो आप सेकुलर हो जाते हैं तुरंत से।
नहीं देखिए, सेकुलर और इसके ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है, अब्यूज़ हुआ है, उस पर मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन हाँ, जब एक आदमी मुल्क का प्रधानमंत्री होता है तो कहीं ना कहीं पूरी जो एक सौ पच्चीस करोड़ हिंदुस्तानी हैं, उनके वो प्रधानमंत्री हैं और इस बात को उन्होंने दर्शाया है।
हम्म
मैं जो कह रहा था कि कहीं ना कहीं मैं देख रहा हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का transition from a Hindu nationalist leader to a statesman, वो धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रहे हैं।
यानी आप ये नहीं मानते कि यहाँ आकर सियासी मजबूरियां घेर लेते?
यहाँ की सियासी मजबूरी मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, कल भी इस पर चर्चा हो रही थी कि वो जा कर के बिहार मैसेज देना चाह रहे हैं, वो जा कर के बंगाल मैसेज देना चाह रहे हैं। याद रखिए कि यूएई और गल्फ में या पूरे मध्य पूर्व में जो भारतीय रहते हैं उस पर सबसे बड़ी तादाद केरला की है।
हाँ।
हम मुझे मालूम है, आप सबको मालूम है कि केरला में भारतीय जनता पार्टी का कोई ऐसा वहाँ पर प्रेजेंस नहीं है और यूएई में भी 75 परसेंट मुस्लिम्स रहते हैं और उसमें उस कॉन्स्टिट्यूंसी में नरेंद्र मोदी की एक विजिट से एकदम सडनली कोई रेडिकल चेंज हो जाएगा मुझे नहीं लगता है।
हम्म।
जो यूएई में बिहारी रहते हैं वो उनके असर में आकर के वहाँ से आएंगे या अपने लोगों को कहेंगे कि बिहार में बीजेपी को वोट दो, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म
मुझे ये लगता है कहीं ना कहीं जब आप बाहर जाते हैं, जैसे शेख जायद मस्जिद में जाने की बात हुई, सांकेतिक है, लेकिन याद रखिए कि वहीं शेख जायद मस्जिद के परिसर के बाहर ही जायद बिन नहयान जो वहाँ के फाउंडर हैं उन्नीस सौ इकहत्तर में, जिन्होंने यूएई की संरचना की, वो वहाँ पे बरीड है, वो वहाँ पे उनकी मज़ार है।
हम्म।
तो वहाँ पे उसी तरह से लोग जाते हैं जैसे हमारे यहाँ भारत आने वाले हेड ऑफ स्टेट्स को राजघाट ले जाया जाता है, तो वो भी एक एंगल उसमें है। लेकिन इसके बावजूद वो मस्जिद के अंदर गए, मस्जिद में जा कर के उसको देखा, सब कुछ किया, तो कहीं ना कहीं एक स्पष्ट और क्लियर सिग्नल देने की कोशिश की है दुबई से भारत के लोगों को कि उन्हें इस तरह की चीज़ों से कोई परहेज नहीं है।
हम्म हम्म।
अब वो भारतीय जनता पार्टी के लीडर ना होकर के कहीं ना कहीं पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं और मैं समझता हूँ ये एक बहुत जो changing dynamics of Indian politics है उसकी तरफ इंगित करता है।
अब एक अगले अगले पहलू पर आते हैं हम। इससे पहले कि आर्थिक क्षेत्र की बात करें, मैं एक और चीज़ आपसे जानना चाहूंगी, क्योंकि आपको याद होगा जब शपथ ली थी तो उसके बाद जहां जहां भी गए, चाहे वो चाइना गए चाहे वो जापान गए, एक संकेत उन्होंने पश्चिमी देशों को दिया कि 21वीं सदी एशिया की सदी है, जिसमें बिना गल्फ कंट्रीज को साथ लिए शायद हम आगे नहीं बढ़ सकते। अगर चाइना इंपॉर्टेंट है, जापान इंपॉर्टेंट है, हिंदुस्तान इंपॉर्टेंट है, तो गल्फ कंट्रीज का उतना ही बड़ा सहयोग है।
जी।
इसको अगर हम जहन में रखकर बात को आगे बढ़ाएं तो यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस तरीके से लीड करते नजर आते हैं एशिया को, या हिंदुस्तान लीड करता नजर आता है?
देखिए, हिंदुस्तान की सदी है इक्कीसवीं सदी, ये बिल्कुल तय है। लेकिन हाँ, इसको हम लोग थोड़ा जब डिस्कशन करते हैं तो हम लोगों का जो नेशनलिस्टिक फर्वर है वो ज़्यादा हावी हो जाता है और हम लोग बिल्कुल मान के चलते हैं कि सिर्फ india ही प्लेयर है इक्कीसवीं सदी में। ऐसा नहीं है, चाइना भी और दूसरी इमर्जिंग इकोनॉमीज भी हैं, लेकिन भारत एक मेजर प्लेयर है इक्कीसवीं सदी में और इकोनॉमिक ग्रोथ एंड स्टेबिलिटी जो इस रीजन में आनी है, भारत उसका कहीं ना कहीं सूत्रधार है और वो कहीं ना कहीं उसको लीड कर रहा है।
हम्म
ये आप देख रहे हैं, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ देखिए। और दूसरी बात ये कि अगर हम फिर यूएई की तरफ जाएं, हम मध्य पूर्व की तरफ जाएं, तो ये बात याद रखिए कि मध्य पूर्व में जो लीडिंग बिजनेस हाउसेज हैं, जो यूएई में लीडिंग बिजनेसमैन हैं, वो कहीं ना कहीं भारतीय हैं। मैं आप कहिए तो मैं आपको दस ऐसे भारतीय बिलियनर्स के नाम गिना दूंगा जो यूएई में रह के पूरी दुनिया पे हुकूमत कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। चलिए, चर्चा मैं आपसे जारी रखूंगी। डॉक्टर वेलावाद हमारे साथ वापस जुड़ चुके हैं, साउथ एशिया ब्यूरो चीफ हैं ये सीरियन अरब news news एजेंसी के।
डॉक्टर अवाद, मैं अब आपसे जानना चाहूंगी, यही सवाल मैं अभी पूछ रही थी फैजल साहब से भी कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शपथ ली थी तब ये कहा था, तब जहां जहां भी गए वो, जिस भी कंट्री में गए, कि एशिया की सदी है, लेकिन यहाँ पर जब गल्फ कंट्रीज में जाते हैं, रिश्तों को और ज्यादा मजबूत बनाने की कोशिश होती है, तो ऐसे में हिंदुस्तान कहाँ पर लीड करता नजर आता है और ये सहयोग ये कितना जरूरी हो जाता है हिंदुस्तान के लिए?
ये तो बहुत ज़रूरी है। देख लो अभी उनकी पॉपुलैरिटी भी बहुत हो गया था नरेंद्र मोदी में साउथ ऑफ india में, क्योंकि वहाँ पर लोग में जो रहते तमिलनाडु में, केरला में, वो सबको वहाँ पर मुल्क में हिंदुस्तान में गया अभी मिलने के लिए, तो इनके लिए काफ़ी मतलब कवरेज एरिया भी है वहाँ पर, ये सब लोग लाइव जा रहे हैं वहाँ पर प्रोग्राम के लिए, तो it is a good propaganda also for Modi.
हम्म। हम्म।
दूसरी बात भी है, ये हिंदुस्तान में जब तक 140 हिंदुस्तान लोग है हर साल में जीसीसी अंदर में और 80 लाख में रहने के लिए, आप ये समझ लो इतना लोग में कहाँ मिलेंगे दुनिया में, हिंदुस्तान में।
हम्म। हम्म।
ये तो सबसे बड़ा जगह है उनके लिए, आपके इन्वेस्टमेंट के लिए भी एंकरेज करना चाहते हैं, क्योंकि यूएई में सबसे बड़ा है इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट है, बहुत अच्छा है, और वो ट्रैंक्विलिटी और शांति भी होना चाहिए हिंदुस्तान में या इमारत में।
हम्म।
अगर इंस्पिरेशन हो गया मिस्टर नरेंद्र मोदी के अंदर है, तो मेरे ख्याल से जो यहाँ पर 35% ऑफ इंडियन पॉपुलेशन जो इन्वेस्टर है वहां पर गल्फ कंट्री के अंदर है, अगर ये लोग india में इन्वेस्ट करना चाहते तो करना चाहिए, क्योंकि सहारा में इतना मतलब सहारा है वहां पर इमारत में वो इतना शानदार बनाया था।
हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
अगर हिंदुस्तान में वापस आएंगे नरेंद्र मोदी और ये मैसेज देने के लिए लोक में हिंदुस्तान का लोग है, हम भी बना सकते हैं इधर, इसे ज्यादा खूब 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 खुश हो जाएंगे ना।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारी चीजें जिनकी उम्मीद करें। अब अब, अब इसी को आगे बढ़ाते हैं, मैं आप ही से जानती हूँ फैसल साहब, अब हम आर्थिक क्षेत्र की बात करते हैं। अब जो बातचीत होगी, क्योंकि बिजनेस डेलीगेट से जिनके साथ मुलाकात होने वाली है, इंडियन बिजनेस कम्युनिटी, वहां से अब इन्होंने कहा कि बहुत चीजें आ सकती है, निवेश हो सकता है, निवेश की बातचीत हो रही है और ये भी एक पॉइंट है बातचीत का, तो क्या उम्मीद वहां से की जाती है, कौन कौन सी क्षेत्रों में हम उम्मीद करें?
देखिए, जहाँ तक यूएई का सवाल है, हिंदुस्तान में एफडीआई के ज़रिए ग्यारहवां सबसे बड़ा इन्वेस्टर है यूएई india में। और जो उसका जो कोर एरिया है एक्सपर्टीज़ का, जो बात कह रहे थे वाइल अवाद कि वहाँ पे बहुत अच्छे सुंदर मकान, सुंदर बिल्डिंग्स, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, तो उनकी जो कंपनी है सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट यूएई का india में हो रहा है वो कंस्ट्रक्शन में हो रहा है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट में हो रहा है, सर्विस इंडस्ट्रीज़ में हो रहा है।
हाँ।
तो ये वो सारे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स का बिल्डिंग में हो रहा है, ये वो सेक्टर्स हैं जिसमें यूएई की एक्सपर्टीज़ है। एक सहरा को, एक बियाबान को, एक रेगिस्तान को जिस तरह से उन्होंने पूरी दुनिया के पटल पर ला करके रख दिया, वो उनकी एक्सपर्टीज़ है, उसको वो यहाँ भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं।
हम्म।
फंड्स की उनके पास कमी नहीं है। दुबई का अपनी जो सात इमारात हैं, साइट सेवन एमिरेट्स ऑफ यूएई, उनके साथ साथ पूरी दुनिया का जो कैपिटल है वो कहीं ना कहीं फ्लो होकर के यूएई में आया है और यूएई से ही कहीं ना कहीं ट्रांजिट होकर के निकल करके दूसरे राष्ट्रों में जाता है।
हम्म।
तो वो एक गेटवे है, मैंने पहले भी कहा कि फिनेंशियल नर्व सेंटर है वो एशिया का, दुबई।
हम्म हम्म।
तो वहाँ से आप पैसे ला करके हिंदुस्तान में कर सकते हैं। एक्सपर्टीज़ का सवाल है तो वहाँ की बड़ी कंपनियाँ आज भी हिंदुस्तान में काम कर रही हैं। एमआर जैसी कंपनी आज भी हिंदुस्तान में है और real sector, real estate sector में, कंस्ट्रक्शन में काम कर रही है। पाँच सात कोर सेक्टर्स है जिसमें वो हम लोगों के लिए बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। रोड कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा कर सकते हैं और पावर सेक्टर भी उनकी एक एक्सपर्टीज़ है, पावर में भी यहाँ इन्वेस्टमेंट करवाया जा सकता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल, चलिए ये ये तमाम वो क्षेत्र हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट हो सकती है, जिसकी उम्मीद हम लगा सकते हैं। बड़ा पहलू ये कि दाऊद के बारे में चर्चा होगी, लेकिन उम्मीदें वहां पर कितनी हैं?
देखिए, दाऊद को लेकर के भी बहुत क्लियर चीज़ समझ लें कि यूएई का system is not a democratic setup.
हम्म।
वहाँ पे है कि अगर the ruler of Dubai is convinced, अगर वहाँ का जो शासक है वो कन्विंस्ड है, तो वहाँ फिर नॉर्म्स या कानून की बहुत ज़्यादा दखल नहीं है। अगर वो कन्विंस्ड है, मुझे याद है 2011 में तीन भारतीयों को उन्होंने एक्स्ट्राडाइट किया था, सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए तीन भारतीयों को भारत के हवाले किया था, थ्री क्रिमिनल्स थे, उनको इन्होंने किया था। और आपको याद होगा कि उन्नीस सौ निन्यानवे में जब आई सी एट वन फोर जब हाईजैक होकर के दुबई गया था, दुबई हवाई अड्डे पे ये खड़ा था और उनकी अपनी, चूंकि भारत के साथ उनके संबंध हैं, बहुत पुराने संबंध हैं, तो वहाँ पे आप लोगों को याद दिलाऊं कि 25 भारतीयों को सही सलामत उस फ्लाइट से इन लोगों ने निकलवा करके भारत, भारत का जो दूतावास है उसके हवाले किया था। तो इस तरह की चीज़ें भारत और यूएई के बीच में होती रही हैं। तो दुबई में अगर जा करके नरेंद्र मोदी, जो कि बहुत एग्रेसिव बॉडी लैंग्वेज होती है, बहुत कन्विंसिंग होती है, बहुत असर्टिव होती है, अगर वो जा करके शेख जायद को ये कन्विंस कर पाते हैं कि ये आदमी है जो हमारे लिए सर दर्द बना हुआ है, तो याद रखिएगा दो राष्ट्रों के रिश्ते में कोई भी इंडिविजुअल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होता है। अगर ये कन्विंस कर पाते हैं तो हो सकता है कि एक्सट्रेडिशन के जरिए दाऊद इब्राहिम भी यहाँ आ जाए। लेकिन मुझे ये लगता है कि सिर्फ इस प्रिज्म से यूएई की नरेंद्र मोदी की विजिट को नहीं देखना चाहिए। ये इसको एक पहलू के बिल्कुल हो सकता है और एक बहुत बिल्कुल, और ये एक बहुत अहम चीज़ होगी, इसलिए कि कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी जिस तरह से दाऊद इब्राहिम को लेकर के वहाँ पर डोजियर देने वाले हैं, और वो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है।
नहीं, इसको एक पहलू के तौर पर हम देख सकते हैं, एक पॉइंट हो सकता है ये बीच में जिस पर पूरा विपक्ष भी नजर लगाए बैठा है इसको लेकर।
और भारतवर्ष कहीं ना कहीं चाहता है, एक परसेप्शन के लेवल पर लोग ये सब मानते हैं और जो सबूत हैं कि दाऊद इब्राहिम हम लोगों का गुनहगार है, तो वैसा गुनहगार अगर आता है तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
हम्म।
और चूंकि यूएई में उनका कारोबार है, बहुत बड़ा कारोबार दाऊद इब्राहिम का वहाँ पे है, अगर वहाँ प्रेशर पड़ता है तो उनके लिए रास्ता तंग हो जाएगा। लेकिन मुझे तुरंत ये नहीं लगता है कि दाऊद इब्राहिम हमारे हवाले हो जाएगी, इसलिए दाऊद इब्राहिम वहाँ पे स्टेशन नहीं है, वहाँ पे रहता नहीं है, रहता वो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान और पाकिस्तान।
नहीं, उसका भाई वहां रहता है, अनीस के बारे में।
अनीस इब्राहिम के बारे में भी कहा जाता है कीप शटलिंग।
हम्म हम्म।
बहुत मैं आपको साफ बताऊं, चूंकि हम लोग उस इलाके में रहे हैं कि वो लोग कोई वहाँ नहीं रहते हैं और उन लोगों को भी इस बात का ज्ञान है कि जो भी एमिरात है, जो भी एमिरेट्स हैं वहाँ पे, या बहरीन है या सऊदी अरब है या कुवैत है, यहाँ पे नियम उतना नहीं है। एक आदमी की कन्विंस हो गया तो उनको हवाले कर दिया जाएगा। इसलिए वो बहुत देर वहाँ रुकते नहीं, आते हैं चले जाते हैं, और बहुत ज़्यादा वो लोग फेक आइडेंटिटीज़ पे वहाँ पे आते हैं, लेकिन उनके इन्वेस्टमेंट्स वहाँ पे बहुत हैं। और वहाँ पे चूंकि दुबई में पूरी दुनिया का इंटेलिजेंस और अपरेटस काम करता है, तो हमारा जो इंटेलिजेंस का जो अपरेटस उसको पता है कि कब आता है कब जाता है, तो उसको वहाँ पे डिटेन करवाया जा सकता है, लेकिन तुरंत एक्स्ट्राडाइट होगा ये मुझे नहीं लगता है। दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो इन्वेस्टमेंट दाऊद इब्राहिम ने वहाँ पे किया हुआ है, जाहिर सी बात है कि इन लैंड्स में आप सब कुछ अपने बल पे नहीं कर सकते हैं, कहीं ना कहीं आपको वहाँ के जो लोकल्स हैं उनका आपको लाइसेंस होना चाहिए, उनके साथ आपकी कोई ना कोई साझेदारी होनी चाहिए, और वहाँ पे दाऊद इब्राहिम की साझेदारी बड़े बड़े शेखों के साथ है, तो ये एक फैक्टर होगा जो काउंटर प्रोडक्टिव होगा।
हम्म।
लेकिन इसके बावजूद अगर वहाँ का शासक चाह ले तो दाऊद इब्राहिम क्या कोई दूसरा भी अगर है तो उसको एक्स्ट्राडाइट किया जा सकता, बिल्कुल नहीं किया जा सकता।
पर उस पहलू को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि आप कन्विंस करेंगे लेकिन उसका जो इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट है उसको भी जहन में रखना होगा।
आप बिल्कुल।
एक और अहम पॉइंट जिसको लेकर चर्चा होनी है, आईसिस को लेकर, जिस तरीके से खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है, उसमें किस तरीके से बातचीत हो सकती है और वहां पर क्या सहयोग रहेगा?
देखिए, आईएसआईएस का जहां तक सवाल है कि इस्लामिक स्टेट्स के जो लोग हैं उनके बारे में एक परसेप्शन के लेवल पर बात करें, मुझे नहीं पता कितना सच है कितना झूठ है, लेकिन चूंकि मैंने देखा है, मैं इराक में भी रहा हूँ कि आईएसआईएस और उससे पहले जो उसका ऑर्गेनाइजेशन था, मदर ऑर्गेनाइजेशन अंसार अल सुन्ना, उसके ऊपर जो सुन्नी स्टेट्स हैं इराक के इर्द गिर्द, उनका बहुत इन्फ्लुएंस रहा है और ये कहीं ना कहीं सुन्नी हेजेमनी को प्रमोट करने का एक टूल भी मानते हैं।
हम्म।
तो उस हवाले से कहीं ना कहीं आईएसआईएस के ऊपर इन लोगों का एक दबाव, एक प्रेशर, एक इन्फ्लुएंस तो ज़रूर है, और वो उसको कहीं ना कहीं अगर हम लोगों का प्रयास रहा, हम लोगों की कोशिश रही, तो उसको काउंटर किया जा सकता है और उसको हिंदुस्तान आने से या हिंदुस्तान की तरफ रुख करने से हम लोग उसको स्कटल कर सकते हैं।
हम्म। तो अमीरात में नमो नमो, और हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं। खास मेहमान सईद फैजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, हम उनसे चर्चा कर रहे हैं। लेकिन फिलहाल ये तस्वीरें भी साथ ही साथ आपको दिखाते चलें, क्योंकि वहां से सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। मसदर इंटरनेशनल हाईटेक सिटी में अभी फिलहाल प्रधानमंत्री बातचीत करने वाले हैं। जो भारतीय बिजनेसमैन हैं उनके साथ बातचीत करेंगे और किस तरीके की उम्मीदें इस बातचीत से लगाई जाएं, क्या कुछ आर्थिक सहयोग दुबई की तरफ से हिंदुस्तान को मिल सकता है, कौन-कौन से क्षेत्रों में मिल सकता है, इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं। क्योंकि ब्रेक पर जाने से पहले हमने तमाम पहलुओं पर चर्चा की कि ओवरऑल अगर प्रधानमंत्री वहां पर गए हैं तो किस-किस पहलू पर वहां पर बातचीत होगी, क्या उम्मीद हिंदुस्तान को की जानी चाहिए, क्या उम्मीद यूएई को की जानी चाहिए और क्या उम्मीद वहां पर बैठे, वहां पर काम कर रहे, वहां पर बसे भारतीयों को करनी चाहिए, 26 लाख भारतीयों को। जिसमें फैजल साहब ने बहुत अच्छी बात यहाँ पर यह कही कि लोग इसलिए खुश हैं कि कम से कम कोई तो वहां पर पहुंचा, कम से कम कोई राष्ट्राध्यक्ष तो वहां पर पहुंचा उनसे मिलने के लिए। और प्रधानमंत्री ने सबसे पहले जाकर उस लेबर क्लास से ही बातचीत की, उनसे मुलाकात की और उनको लेकर किस तरीके से, प्रधानमंत्री मोदी को लेकर किस तरीके से उत्साहित थे वो लोग, वो वहां पर दिखाई दिया।
बहुत हाईटेक सिटी और जिस तरीके से हम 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 देखें कि जहां प्रधानमंत्री का स्वागत हो रहा है पूरी गर्मजोशी के साथ, आ, तमाम लोग वहां पर पहुंचते हैं, स्वागत करते हैं और उसके बाद प्रधानमंत्री भी वहां पर मस्जिद में जाते हैं और उस मस्जिद की तारीफ करते हैं कि भाईचारे का प्रतीक आ, है ये। अब बात आती है बातचीत की, जिस तरीके से बिजनेस डेलीगेशन के साथ बातचीत हो रही है, जो इंडियन कम्युनिटी वहां पर है, इंडियन कम्युनिटी से हम क्या एक्सपेक्ट करें वहां से और इंडियन कम्युनिटी हिंदुस्तान से क्या एक्सपेक्ट कर रही होगी?
देखिए, इंडियन कम्युनिटी जो एक्सपेक्ट कर रही थी उसको जाते के साथ नरेंद्र मोदी ने पूरा करने का की कोशिश की है।
हम्म।
एक बहुत बड़ी इंडियन कम्युनिटी की जब हम बात करते हैं तो उसमें 75 परसेंट ब्लू कॉलर लोग हैं और 20 परसेंट जो हैं वो कहीं ना कहीं वाइट कॉलर पीपल हैं, जिनके तरफ हम लोग टकटकी लगाए देखे हैं कि ये कब हिंदुस्तान की तरफ आते हैं और अपना इन्वेस्टमेंट साथ में लाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
इन्होंने एक मैसेज जा करके ज़रूर दिया है नरेंद्र मोदी ने कि वो नरेंद्र मोदी मीन्स बिजनेस, वो गए हैं वहाँ पर, वहाँ पर जो ब्लू कॉलर लोग हैं उनके कंधे पर हाथ रखा है, उनको बताया है कि उनको देखने वाला यहाँ आया है।
हम्म
और दूसरी बात साथ साथ जब मैं देख रहा था कि नरेंद्र मोदी के साथ कौन लोग गए हैं तो उसमें एक चेहरा मुझे दिख रहा था जफर सरेशवाला का, जो हिंदुस्तानी बिजनेसमैन है और मोदी जी के साथ में उनके साथ होते हैं।
वो हर डेलीगेशन में साथ हर जगह साथ जाते हैं।
वो एक जाहिर सी बात बहुत बड़े बिजनेसमैन नहीं है, लेकिन बिजनेसमैन हैं और चेहरा एक उनका मुस्लिम फेस है।
हम्म।
वो कहीं ना कहीं वहाँ पे जो इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ इंटरलोकेटर का काम कर सकते हैं।
हाँ।
और जो बड़े बिजनेसमैन हैं वहाँ पर, जैसे एम यूसुफ अली हैं वहाँ पे, रिजवान साजन हैं वहाँ पे, मिकी जगतियानी हैं, ये लोग वो लोग हैं जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट उन्होंने यूएई में किया हुआ है, दुबई में किया हुआ है। और उनका इन्वेस्टमेंट लोगों को बहुत जानकारी नहीं होती है। दनूब बिल्ट मार्ट यहाँ पर भी इन्वेस्ट कर रही है, सिटी सेंटर यहाँ पे भी इन्वेस्ट कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर में कर रहे हैं, hyper market, Lulu hyper market सबसे बड़ा हाइपर मार्केट चेन आज यू पूरे गल्फ में बना जा बन गया है, उसके मार्केट भी यहाँ पे आ सकते हैं।
हम्म हम्म।
कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, इन्वेस्टमेंट जनरेशन में ये सारे लोग बहुत कारगर हो सकते हैं। इसके साथ साथ जबल अली फ्री ट्रेड जोन जो यूएई में है वो ट्रेड फ्री है, टैक्स फ्री जोन है। वहाँ पे जितनी कंपनीज है, आप यकीन करें कि भारतीय कंपनी का अंबार वहाँ पे लगा हुआ है और भारतीय जो एक्सपर्ट्स हैं, चाहे वो टेक्निकल हों या इलेक्ट्रिकल हों या दूसरे क्षेत्रों के, उनका वहाँ पे जमावड़ा है। उनकी एक्सपर्टीज़ को भी यूज़ करके उनके इन्वेस्टमेंट को, को एक फिर से हिंदुस्तान की तरफ डाइवर्ट करने में भी ये ट्रिप जो है काफ़ी कारगर साबित हो सकती है। याद रखिए कि वहाँ पे कैपिटल फ्लो बहुत ज़्यादा है, एक्सपर्टीज़ बहुत ज़्यादा है और एरिया बहुत कम है। जाहिर सी बात है ये द्वीप है, कहीं ना कहीं आइलैंड से छोटी छोटी कंट्रीज़ है, उनके पास वो एरिया नहीं है जो चाहिए इतने बड़े कैपिटल को जो उनके पास है। उनको चाहिए एक इन्वेस्टमेंट, सेफ इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन। और आज की तारीख में इक्कीसवीं सदी में जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत एक सेफ इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बन सकता है, इमर्ज कर सकता है। और हम देख रहे हैं कि यहाँ आना चाहते हैं इन्वेस्टर्स, लेकिन सो मेनी थिंग्स कि जब भी बात होती है एनआरआई बिजनेसमैन से हम लोग बात करते थे, भाई आप यूएई में पैसा लगाते हैं, आप कनाडा या अमेरिका में पैसा लगाते हैं, आप अपने इन्वेस्टमेंट को लेकर के, पैसे को लेकर, कैपिटल को लेकर के भारत क्यों नहीं जाते हैं जो आपकी मातृभूमि है?
हम्म
हमेशा ये बात आती है कि नहीं, वहाँ के जो ब्यूरोक्रेटिक हैसल्स है, जो रेड टेपिज्म है, उसको लेकर के हम लोग नहीं जा सकते हैं। तो हमेशा ये कहा जाता है कि अब वो सारी चीज़ें समाप्त की जा रही है, सिंगल विंडो की बात हो रही है और नरेंद्र मोदी ने ये किया है।
ये आ, इसका संदेश चाइना, जापान, अमेरिका, कनाडा, हर जगह की यात्राओं में प्रधानमंत्री ने ये संकेत दिया। आ, उसको अगर कंपेयर करके यहाँ से देखें कि हमें वहाँ से क्या मिला अभी तक की बातचीत, क्योंकि अब वहाँ वो काफी समय हो गया जिस तरीके से चाइना भी गए थे, जापान भी गए थे, तो उसके रिजल्ट को अगर देखें और फिर यहाँ से एक्सपेक्टेशन की बात करें तो कैसे कंपेयर करेंगे उसको आप?
देखिए, चाइना अमेरिका एक की, की डायनेमिक्स बिल्कुल डिफरेंट है और जो मिडिल ईस्ट और यूएई की डायनेमिक्स है वो बिल्कुल डिफिकल्ट है, वहाँ डिफरेंट है। वो लोग बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा कोई हैसल हो और उनको दस जगह दौड़ना पड़े। उनका सिस्टम बिल्कुल कंप्यूटराइज, बिल्कुल मॉडर्न है कि कोई चीज़ अगर होनी है तो तुरंत होनी है, अभी होनी है और उसमें कोई भी मीडिएटर, कोई भी इंटरलोकेटर या कोई भी इस तरह की चीज़ों की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर सिस्टम सही है तो they will come. System से बंधे लोग हैं और इनकी जो पूरी कंडीशनिंग है यूएई, दुबई और उसके आसपास की जो कंट्रीज़ हैं उनकी कंडीशनिंग इस तरह से हुई है कि वो सिस्टम पे चलने वाले लोग हैं। अगर सिस्टम सही होता है तो लोग आते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यही बात जाकर के वहाँ बताने की कोशिश कर रहे हैं कि India is a huge country, लेकिन उसके बावजूद वो कोशिश कर रहे हैं, प्रयासरत हैं कि यहाँ भी सिस्टम लाया जाए और बहुत हद तक जो कानूनी पेचीदगियां थीं उसको दूर किया जा रहा है, इसीलिए ताकि आप जैसे लोग यहाँ पे आ सकें। अगर ये बात अपने आप असर्टिव स्टाइल में नरेंद्र मोदी कह सकते हैं, जिसके लिए वो जाने जाते हैं, तो मुझे लगता है कि नई विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ india के लिए खुलने वाली है।
चलिए, एक ट्वीट भी कर दिया है प्रधानमंत्री ने। हमारे प्रधानमंत्री भी बहुत हाईटेक हैं क्योंकि जाते हैं, तस्वीरें और सेल्फी लेते हैं, बताते हैं क्या कुछ हो रहा है, क्यों वो यहाँ पर आए हैं, क्या मकसद है, क्या कर रहे हैं, पल पल की जानकारी लगातार Twitter पर देते रहते हैं। और इसीलिए उन्होंने अबू धाबी में मजर हाईटेक सिटी का दौरा किया और इस दौरे के बाद उन्होंने ट्वीट भी किया है इसको लेकर। मजर सिटी में शहरी विकास की तकनीक पर चर्चा की। हम बीआरटी के बारे में सुन चुके हैं, लेकिन मजर में पीआरटी यानी पर्सनल रैपिड ट्रांजिट है, इसका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया। और वही जिसकी बात हम कर रहे थे कि ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो कि वहां का बहुत हाईटेक है, जिसको लाने की कोशिश यहाँ पर हो सकती है, इस क्षेत्र में सहयोग हो सकता है। जी
बिल्कुल, पर्सनल ट्रांजिट की जो बात कर रहे हैं, सऊदी अरब जाइए या इन सारी कंट्रीज़ में पर्सनल रोड्स होती हैं। हम लोग रोड पे चले जा रहे हैं, हाईवे पे चले जा रहे हैं, उसके बाद एकाएक दिखती है पर्सनल रोड, वो किसी अपने आदमी की है जो उसमें पर्सनल ट्रांजिट में अपना जा रहा है, अपने गांव अपने घर जाता है, वो लोग बनाते रहते हैं।
हम्म।
तो हम अभी बीआरटी की बात कर रहे थे, वहाँ पीआरटी है इन कंट्रीज में, ये हमसे ज़्यादा विकसित लोग हैं।
हम्म पीआरटी
और ये इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप देखें, मैं दिल्ली की बात करें, जब प्रधानमंत्री का कॉन्वॉय निकलता है और अगर पीआरटी की व्यवस्था हो तो आराम से वो अपने घर से सेवन आरसीआर से कोई दिक्कत नहीं होगी।
आम जनता को किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। वीवीआईपी डेलीगेट स्पेशली दिल्ली के लिए मुझे लगता है कि अगर पीआरटी सिस्टम हो तो ज्यादा बढ़िया रहेगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। और मुझे याद है कि जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे तो उन्होंने इस बात की चर्चा की थी, मुझे नहीं मालूम उस योजना का क्या हुआ कि सेवन आरसीआर से एयरपोर्ट तक एक टनल बनेगी।
टनल बनाई जाएगी।
तो ये एक पीआरटी का ही स्वरूप है, वहाँ पे वो गए हैं, वो जाके देख रहे हैं, देख करके आएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि उससे जुड़े हुए लोगों को भी भारत लाएंगे और ये जो ट्रैफिक की समस्या है उसका भी कुछ समाधान निकलेगा।
हम यहाँ पर फैसल साहब इस बात का जिक्र करना भी ज़रूरी है। देखिए, जब जब प्रधानमंत्री जाते हैं, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें वहाँ की, ठीक है, हमें सहयोग मिल रहा है, कोई भी कंट्री हो, कोई भी देश हो, वो हमें सहयोग देता है। यहाँ पर आकर दिक्कतें शुरू हो जाती हैं हिंदुस्तान में। अब आप ट्रांसपोर्ट की बात कीजिए, इतना आसान नहीं होगा हिंदुस्तान में। आप निवेश की बात कीजिए, पहले रेड टेपिज्म था, उतना आसान नहीं था, ठीक है, उसको क्लियर करने की कोशिश की गई है, लेकिन यहाँ का सिस्टम, यहाँ का तमाम सिस्टम की अगर हम बात करें तो उसमें भी बहुत सारे लूपहोल्स, पेचीदगियां और ऐसी चीजें हैं कि इन्वेस्टर जो है वो खुद को कंफर्टेबल महसूस नहीं करता हिंदुस्तान में।
मुझे ये समझ में नहीं आता है, ये कंट्री जो कंट्री के तौर पे, फेडरेशन के तौर पे सामने आया दुनिया में 1971 में, जब शेख ज़ायद बिन नहयान ने इसको यूनिफाई किया और एक फेडरेशन बनाया सेवन एमिरेट्स का।
हम्म हम्म हम्म
1971 से लेकर के 2016 में जब हम ये चर्चा कर रहे हैं तो आप देखिए कि दुनिया के किसी भी विकसित देश से कहीं पीछे नहीं है, बल्कि कहीं दस कदम आगे है, बहुत आगे है यूएई।
बहुत आगे,
तो अगर ये व्यवस्था यूएई में की जा सकती है लिमि, लिमिट संसाधनों के जरिए, तो भारत जो हम लोग हमेशा कहते हैं कि रिसोर्स,
पर इसमें ये भी चीज गौर करनी होगी कि वो डेमोक्रेटिक नहीं है वहाँ।
ये एक आपने बहुत अहम बात कही है कि डेमोक्रेटिक नहीं है, इसका लाभ मिलता है। इसलिए अगर हमको कहीं भारत की सरकार को कहीं पे रोड बनानी है और उसके बीच में कोई गांव आ रहा है या कोई मंदिर आ रहा है, कोई मस्जिद आ रही है, तो एक समस्या हो जाती है।
यहाँ तो मंदिरों को लेकर ही प्रॉब्लम हो जाती है,
चूंकि इन राज्यों में इस तरह की चीज़ें नहीं है, गवर्नमेंट एक्वायर करती है और एक स्ट्रोक में एक्वायर करती है, ये सुविधा है।
ऐसी चीजें नहीं,
लेकिन सबसे बड़ी जो इनको आसानी थी यूएई को या इस तरह की कंट्रीज़ को कि बहुत स्मॉल है, बहुत छोटी है, जनसंख्या बहुत छोटी है और उस अनुपात में देखें तो संसाधन बहुत ज़्यादा हैं। भारत के परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करते हैं तो जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, देश का जो क्षेत्रफल है बहुत ज़्यादा और संसाधन उस अनुपात में कम है, तो उसको हम बाहर बाहर से लाने की कोशिश करते हैं।
काफी कम है।
लेकिन उनसे भी बड़ी बात जो है वो ये है कि कहीं ना कहीं संसाधनों की बात हम करते हैं, वो ला सकते हैं कहीं से, लेकिन एक जो कल्चर है, जो कंडीशनिंग की मैं बात कर रहा था, हमारी कंडीशनिंग वैसी नहीं है। हम हर चीज़ में सवाल करते हैं, हम हर चीज़ में कहीं ना कहीं विरोध करते हैं, हम हर चीज़ में अपना जो राइट ऑफ फ्रीडम की बात करते हैं, एक्सप्रेशन की बात करते हैं, उसको लेकर के सामने आ जाते हैं। और जो पॉलिटिकल पुश एंड पुल और प्रेशर ग्रुप्स है वो अपने अपने नफ़ा नुकसान के हिसाब से वहाँ पे काम करते हैं।
ये लोकतंत्र की खूबसूरती भी है और कहीं ना कहीं एक बाधा भी क्रिएट करती है।
ये चीज़ें वहाँ नहीं है, कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बाधा भी कभी की होती है।
तो अमीरात में नमो नमो आपको बता दें कि आपसे कुछ ही क्षण पहले मज़ हाईटेक सिटी का दौरा किया है प्रधानमंत्री ने और उसके बाद उन्होंने बाकायदा वहां पर ट्वीट भी किया और ट्वीट करके तारीफ भी की है कि किस तरीके से मज़ सिटी में शहरी विकास की तकनीक पर उन्होंने चर्चा की और हम बीआरटी के बारे में सुन चुके हैं, लेकिन मसदर में पीआरटी यानी कि पर्सनल रैपिड ट्रांजिट है, इसका जिक्र भी उन्होंने किया है। बहरहाल आपको बता दें कि रविवार की शाम को प्रधानमंत्री के अबू धाबी पहुंचने पर वहां के सुल्तान ने उनका स्वागत किया, राजकीय सम्मान के साथ स्वागत हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मिशन अमीरात की शुरुआत अबू धाबी की मशहूर शेख जायद मस्जिद से की। प्रधानमंत्री करीब आधे घंटे तक शेख जायद मस्जिद में रहे और दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद कही जाने वाली शेख जायद मस्जिद में प्रधानमंत्री को देखने और उनसे मिलने के लिए बड़ी तादाद में भारतीय वहां पर पहुंचे। प्रधानमंत्री को देखते ही वहां मौजूद लोग मोदी मोदी के नारे लगाने लगे। प्रधानमंत्री ने मस्जिद के पदाधिकारियों के साथ एक सेल्फी भी ली और इसके बाद प्रधानमंत्री ने अबू धाबी में काम करने वाले भारतीय कामगारों के साथ भी मुलाकात की। दो खास मेहमान फैजल साहब हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार मौजूद है और हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर एम के झा भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। एम के, अगर यहाँ पर एक अहम बात करें जिसको लेकर चर्चा होनी है, बाकायदा डोजियर सौंपने की बात, बात हो रही है, दाऊद, कितनी उम्मीदें वहां से लगाई जाएं, क्या कुछ हो सकता है इसमें?
देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि ये हमको ज़रूर समझना चाहिए कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, खास करके ये जो इलाका है, ये देश या जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ये दाऊद का एक तरह से दाऊद की जो ज़मीन जहाँ दाऊद ने अपने आप को स्थापित किया, दाऊद जहाँ से दाऊद बना, ये अलग बात है कि मुंबई ब्लास्ट के बाद दाऊद के नाम के आगे एक उसकी और, एक और कारस्तानी उससे जुड़ गई, लेकिन दाऊद स्मगलर के रूप में जब से वो जाने लगा, अगर आपको याद हो तो जिस तरह की तस्वीरें हम देखते हैं कि शारजाह के मैचों में, क्रिकेट के मैच के दौरान वो अब राजन शेट्टी के साथ बैठा हुआ है, दूसरे लोगों के साथ बैठा हुआ है, तिरंगा लगाकर बाकायदा वो चीयर करता था, खुले आम वहाँ पर क्रिकेट पे बैटिंग होती थी, तो दाऊद वहाँ से स्थापित हो चुका था।
हम्म। हम्म।
तो जाहिर सी बात है दाऊद के इंटरेस्ट वहाँ पर है। यह भी कहा जाता है कि दाऊद का वहाँ आना जाना भी है, वो दाऊद के नाम से जाना जाता, वहाँ पर जाना जाता है, या पाकिस्तानी किसी और सिटीजनशिप के रूप में वहाँ पर उसकी पहचान है, ये अलग बात है।
हम्म।
लेकिन जाहिर सी बात है कि जब भी हम दुबई और शारजाह और इन इलाकों की बात करते हैं टेरर से जुड़े, खास करके दाऊद और दाऊद के गैंग के बारे में, तो जाहिर सी बात है कि भारत को वहाँ बहुत सारी मदद मिल सकती है अगर वहाँ यूनाइटेड अरब अमीरात जो है वो अगर चाहे। ये आपको अब एक एक बहुत बात बता दूं कि एक्सट्रेडिशन ट्रीटी जो है यूएई के साथ भारत के साथ जो है वो मौजूद है वहाँ पर।
हम्म, लेकिन इसमें भी बहुत सारे पेच हैं। फैजल साहब से हमने समझने की कोशिश की कि सब कुछ डिपेंड करता है कि आप शेख को किस तरीके से कन्विंस करते हैं।
देखिए, इसमें दाऊद ने जिस तरीके से वहाँ पर अपने पैर जमाए, जिस तरीके से उसने अपना कारोबार जमाया, जो वीडियो की जो पूरी इंडस्ट्री थी जो पचास
हम्म।
बिल्कुल।
हज़ार करोड़ के उस वक्त की थी, मूवी यहाँ रिलीज़ नहीं होती थी उसके पहले वहाँ पर वो उसके वीएचएस टेप जो थे वो आ जाते थे।
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर हैं। अब शेख के साथ कैसे रिश्ते हैं, क्योंकि जाहिर सी की बात है कि वहाँ पर वो एक आ, आ, ऐसी जगह है, वहाँ पर वो एक ऐसा देश है जिसको आप कह सकते हैं ये यूनाइटेड एमिरेट्स जहाँ पर हैं, सारे अमीर अमीर जो वहाँ पर हैं, वो उनके साथ उनके अच्छे संबंध दाऊद के रहे हैं। और यही अगर आप देखें दाऊद पर आज भी वहाँ पर कोई केस इस तरह का वहाँ पर नहीं है। इतने सारे और इतने हंगामों के बावजूद, अमीर की प्रेशर के बावजूद वहाँ पर उसके खिलाफ कोई वारंट जारी नहीं है या उसके खिलाफ कोई केस वहाँ पर दर्ज नहीं है। तो बहुत कुछ निर्भर करता है कि किस तरीके से, खास करके यूएई के पाकिस्तान से भी बहुत अच्छे संबंध हैं।
हम्म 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 और किस तरीके से आप अपनी बात को वहां पर रखते हैं, प्रेजेंट करते हैं।